Assalamu alaikum. Today we will discuss algebraic formulas with proof. A plus b whole square is equal to a square plus 2ab plus b square. A minus b whole square is equal to a square minus 2ab plus b square. Third is 1, a minus b into a plus b is equal to a square minus b square. First, इसको हम वेरीफाई करते हैं। How to prove it? A plus b, a square plus 2ab plus b square. First one. इसके लिए first of all we take um a plus b whole square, a plus b whole square. हम इस साइड को लेंगे और इस साइड को हम क्या करेंगे, proof करेंगे। तो इसकी हम लेफ्ट हैंड साइड लेंगे। Take a left hand side, take, ठीक है, टेक लेफ्ट हैंड साइड। हमने ये वाली साइड ले ली। जब भी हमें किसी भी टर्म या किसी भी आइडेंटिटी को, ये दीज आर आइडेंटिटीज, इनको proof करना हो तो हम क्या करते हैं कि हम एक लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं और हमारे पास हमारी राइट हैंड साइड proof हो जाती है ऑटोमेटिकली। हमने ये वाली साइड ली, that is a left hand side, a plus b whole square. अब आप ये जानते हैं कि हम a plus b whole square को दो दफा लिख सकते हैं। ए प्लस बी इस तरीके से देखें, ए प्लस बी लिखा जा सकता है इसको। अब नेक्स्ट हम ये करेंगे कि हम इनकी हर एक टर्म को देखें, ये जो होगा इस पूरी टर्म से मल्टीप्लाई होगा। Write this a, a plus b पूरी टर्म से मल्टीप्लाई हो जाएगा और इसको पकड़ेंगे और इसको भी इसकी पूरी ही इस टर्म से मल्टीप्लाई कर देंगे with a plus sign. Plus b को मल्टीप्लाई करेंगे ए प्लस बी से, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अब आपने हर नंबर को बारी बारी मल्टीप्लाई करना है। देखें इसको आपने इससे किया और फिर आपने इसको इससे करना है। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ए स्क्वायर आ गया यहाँ पे, यहाँ पे क्या आया प्लस ए और ए बी, ठीक है। फिर आपने इसको इससे किया, अब आप देखें यहाँ आपके पास क्या आ रहा है बी ए, और फिर आपने इसको जब इससे मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास क्या आ गया यहाँ पर बी स्क्वायर। नाउ आप ये देख सकते हैं कि ए बी और बी ए को अब हम किस तरीके से ऐड करेंगे। हम ए बी को इक्वल टू ए बी लिख सकते हैं किस तरीके से, by commutative law. Here we apply a according to commutative law हमारे पास ए बी जो होता है वो बी ए के इक्वल होता है।
ठीक है, हमारे पास इस लॉ के मुताबिक हम इस ए बी को या इस बी ए को ए बी के इक्वल लिख देंगे। देखें इधर हमने कैसे लिखा, A square plus A B plus A B. अब इसमें हम इस बी ए की जगह पे क्या कर रहे हैं, ए बी को पुट कर रहे हैं, प्लस बी स्क्वायर। ठीक है, अब नेक्स्ट हमारे पास आ गया ए स्क्वायर और now like terms को अब हम ऐड कर देंगे, that is plus two A B plus B square. And you can see this is a right hand side of this identity. Hence this is our right hand side, hence proved. ठीक है, now we will move to next one, that is a minus b whole square is equal to a square minus 2ab plus b square. Take a left hand side. बिल्कुल उसी तरीके से ही इस प्रोसीजर को भी लेंगे, लेकिन इसमें हमारे पास थोड़ा सा सिर्फ जस्ट साइन की चेंजिंग ही आएगी। आपने क्या करना है कि ए माइनस बी स्क्वायर जो हमने लेफ्ट हैंड साइड ली उसको टू टू बार लिखा, जैसे हमने ऊपर की टर्म को भी लिखा। You look at this, जैसे हमने देखें ऊपर की टर्म को भी यूँ लिखा। अब आपने क्या करना है, बिल्कुल इस तरीके से इस ए को यहाँ से पकड़ा और इस पूरी की पूरी टर्म से यूँ लिख दिया ब्रैकेट में ए माइनस बी, क्योंकि ये सबसे मल्टीप्लाई होगा, असल में इससे भी होगा, फिर इससे भी होगा, फिर ये वाली टर्म इससे भी होगी, इससे भी होगी। मैंने आसानी के लिए इस ए को पकड़ के इस पूरी टर्म के साथ लिख दिया। अब आप देखें साइन, अब ये खाली बी को नहीं देखना आपने, माइनस का साइन देखिए, पहले हमने यहाँ पर प्लस का साइन लिखा था क्योंकि ऊपर प्लस का साइन था बी के साथ, लेकिन अब जब हम पकड़ेंगे तो इस माइनस पूरे को पकड़ेंगे, माइनस बी लिखेंगे जो भी साइन इसका होगा, और फिर हम यहाँ पे लिखेंगे ए माइनस बी। बिल्कुल similarly you have multiply by this and this like this, जैसे हमने ऊपर किया, ये हमारे पास कैसे हो जाएगा A square minus A B, फिर यहाँ पे बिल्कुल इसी तरीके से माइनस बी ए, और ये वाली टर्म हमारे पास आ जाएगी माइनस माइनस प्लस। ठीक है, आपको पता है जब माइनस माइनस से मल्टीप्लाई होता है, इस बी के साथ माइनस साइन है, इसके साथ भी, तो minus minus is plus, that is will become a B square. So A square like terms should be added. अच्छा, एक और चीज जो इसमें रह गई, commutative law we have apply, इसमें भी तो होगा ना, ये आपने बताना है लाजिम कि मैंने किस तरीके से माइनस जो बी ए था उसको ए बी मैंने कैसे पुट करके लिख दिया, इस चीज को आपको यहाँ पे बताना है। अब देखिए यहाँ पर क्या आया, minus A B minus A B, दोबारा लिखना आपने इसकी जगह पे, यहाँ पे ये पुट किया आपने ए बी को इक्वल टू बी ए को, या तो ए बी के इक्वल पुट कर देंगे, बी को ए बी को प्लस बी ए के, that is B square. अब आप यहाँ लिखोगे A square minus two A B plus B square. You can look at this, this is a right hand side, hence proof.
आपने अब अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली न्यू वीडियोस आपको मेरी मिलती रहें। Take a left hand side, left hand side ली हमने, A minus B, A plus B. अब आपने बिल्कुल उसी तरीके से इस नंबर को पकड़ के यूं लिखा ए के साथ ए प्लस बी को, ठीक है, इसके साइन को यहां पर लिखा माइनस के साथ, और यहां पर आपके पास क्या आ गया ए प्लस बी। फिर उसी तरीके से आपने इसको इससे और इसको इससे मल्टीप्लाई किया। देखिए यहां आपने क्या लिखा, A square plus A B आ गया। अब यहाँ पर आपने इसको जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसके साथ प्लस का साइन है, इसके साथ माइनस का साइन है, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे माइनस बी ए, और जब ये माइनस प्लस के साथ मल्टीप्लाई हो गया तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस बी स्क्वायर। अब according to commutative law A B is equal to B A, we have to apply here A square plus A B minus A B minus B square. Now both are cut because A के साथ प्लस का साइन है, ए के साथ माइनस का, तो ये क्या होगा डिफरेंस होंगे और ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे और बोथ आर सेम, इस वजह से लाइक टर्म्स होने की वजह से, डिफरेंट साइन होने की वजह से ये कैंसिल हो जाएंगे और और answer is A square minus B square, that is our right hand side. ये हमारी राइट हैंड साइड हो गई, हैंड हेंस प्रूव्ड, जो कि हमने प्रूव करना था। I hope कि आपको ये तीनों आइडेंटिटीज आज समझ आई हुई होंगी विद proof के साथ। कल मैं इंशाल्लाह next identities of algebraic formulas के बारे में बताऊंगी और बताऊंगी कि how to apply in equations, in algebraic equation, in algebraic expression, कि हम इनको किस तरीके से उस पर अप्लाई करके इजीली क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज।